नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप अपने फ़ोन में DiskDigger एप्लीकेशन को कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइस, अगर आप भी जानना चाहते हो कि DiskDigger एप्लीकेशन क्या है और उस एप्लीकेशन को हम अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करें, तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो गाइस, सबसे पहले इसके लिए करना क्या होगा, प्ले स्टोर के अंदर जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद सबसे पहले आपको DiskDigger photo recover application को अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लेना है। तो मैंने इस एप्लीकेशन को ऑलरेडी अपने फ़ोन में डाउनलोड करके रखा हुआ, आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए और डाउनलोड करने के बाद इस एप्लीकेशन को आपको ओपन कर लेना है। अब जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद मैं आपको बता देता हूँ कि ये एप्लीकेशन है क्या। तो बेसिकली ये जो एप्लीकेशन एक फ़ोटो रिकवर एप्लीकेशन है, जिसके अंदर आपके डिलीट किए हुए फ़ोटोज़, वीडियोज़ वगैरह आप जो रिकवर करना चाहते हो तो आप जो है कर पाएंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखते हो सबसे पहले ऑप्शन मिलेगा आपको सर्च फॉर लॉस्ट फोटोज़ और नीचे के साइड में देखते हो सर्च फॉर लॉस्ट वीडियोज़। तो यहाँ पर जो है वीडियो या फोटो जो भी आपके डिलीट हुए वो यहाँ पर आप जो रिकवर कर पाएंगे, ठीक है ना। तो उसके लिए क्या करना होगा, सबसे पहले सर्च फॉर लॉस्ट फोटोज़ के ऊपर हम क्लिक करते हैं और उसके बाद अलाउ पे क्लिक करेंगे। अलाउ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर ही सबसे पहले स्कैन करेगा, सर्च करेगा, उसके बाद जो भी हमारे फ़ोन से फोटोज़ वीडियोज़ वगैरह डिलीट हुए रहेंगे वो यहाँ पर हमें जो है देखने को मिल जाएंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखते हो बहुत सारे ऐसे फोटो जो मेरे फ़ोन से डिलीट हो चुके थे। ये वाला फोटो मेरा बहुत पहले जो है डिलीट हो चुका था, ठीक है ना। तो यहाँ पर इस फोटो को हम जो रिकवर करेंगे, जो भी फोटो आपको रिकवर करना है उसके ऊपर आपको टिक लगा देना है। जैसे भी फोटो को आपको रिकवर करना है आप टिक लगाते जाइए, फोटो यहाँ पर आपको जो है रिकवर होना स्टार्ट हो जाएगा। तो देखते हो ये वाली फोटो भी हम रिकवर करेंगे, ये वाली दो फोटो सेलेक्ट कर ली। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, आप रिकवर वाले ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे। अब जैसे ही रिकवर पे क्लिक करेंगे उसके बाद देखते हो यहाँ पर जो है फाइल यहाँ पर ये जो है कहाँ पर सेव हो जाए वो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर हम जो है कस्टम फाइल यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर ये हमारे फ़ोन में जो फोल्डर में सेलेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर हमें फोल्डर सेलेक्ट करना है, कौन सा फोल्डर हमें यूज़ करना है, ठीक है ना। तो कैम स्कैनर वाला फोल्डर है, इसके ऊपर हम यूज़ this folder के ऊपर क्लिक करेंगे तो इसके अंदर हमारी जो है फ़ोटोज़ जो है जो भी रिकवर होगी वो जो है सेव हो जाएगी, ठीक है ना। तो देखते यहाँ पर ये जो है फोटो हमारी जो है सेव हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पर और भी कोई फोटो रिकवर करनी है तो वो यहाँ से कर सकते हैं। इसके अलावा देखते हो यहाँ पर आपको और भी ऑप्शन मिलेंगे, जैसे यहाँ पर इसके अलावा वीडियोस रिकवर करनी है तो वीडियोस रिकवर करने का भी ऑप्शन इसके अंदर आपको जो है मिल जाता है, ठीक है ना। तो इसके अंदर देखते हो यहाँ पर ये जो ऑप्शन है, ये ये वाला ऑप्शन है। इसके अलावा वीडियो वाला ऑप्शन है, वीडियो वाला भी ऑप्शन आपको मिलेगा, सर्च फॉर लॉस्ट वीडियोज़, तो वो भी यहाँ पर आपको जो देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। तो ये भी यहाँ पर आप जो है यूज़ कर पाएंगे। तो इस तरह से गाइस आप अपने फ़ोन में DiskDigger एप्लीकेशन को इस तरह से जो यूज़ कर पाएंगे, वीडियोस और फोटोज़ दोनों इस तरह से आप जो है रिकवर कर पाएंगे। तो गाइस उम्मीद करता हूँ आपको पता चल गया होगा कि DiskDigger एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करेंगे।